श्री लंका के खिलाफ तीसरे वन नडे मैच में टीम इंडिया ने आठ विकेट से जीत दर्ज की मैच में इंडियन स्पिनर्स पूरी तरहे श्री लंकाई बैट समयन पर हावी रहे श्री लंका की दिगज बैट समयन ने जेलो मैथ्यूज चक्मा खा गए ये श्री लंका की इनिंग का 34 वा ओवर था शेहल केस ओवर की पांचवी बैट पर मैथ्यूज चक्मा खा गए नीची रही बैट को इतना जबरदस्ट टरन मिला के जब तक मैथ्यूज बैट नीचे लाते, बॉल स्टंप्स बिखेर चुकी थी, मैथ्यूज ने बॉल को डिफेन करने की कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हो सके, ऐसी शांदार डिलेवरी पर ज्यादतर बैट समैन के पास, बचने की कोई गूंजाइश नहीं होती, लेग बॉल ने मैच में तीन मेडन के साथ खुल 10 ओवर में, 46 रन देकर तीन विकेट जड़के